गुड मॉर्निंग दोस्टो, वेलकम बेक टो नो वीडियो दिखे दोस्टो काफी दिनो बाद आज जो है वो बारिस रुकी है तो मुझे वीडियो बनाने का मोका मिला है और देखे बारिस ने काफी मेरा नुक्सन किया है तो मैं आप लोगों को आज वो सब बताऊंगा और कुछ जो हो टिप्स दूँगा तो वीडियो पूरा जरूर देखेगा बहुत ही informative वीडियो रहेगा और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और वीडियो को लाइक कर दीजे मैं इसी तरह के वीडियो जो है वो अपलोड करता रहूंगा चैनल पे ताकि आपको जो हो गार्डन का थोड़ा बहुत नोलेज मिलता रहे जितना मेरे पास है वो तो सबसे पहले देखे यह मेरे कुछ प्लान जो मैंने ट्रेइन किये हुए है वो उसके पत्ते पीले पढ़ गए है और निच्चे गिर गए है दोस्तों देखे बारिस का रिजन है इसके पिछे का रिजन जैसे मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था कि मेरे यहां जो है पिछले 25 दिनों से कंटिन्यूस रही है बारिस शुरू ही रही है तो इसकी वज़ा से देखे जो है प्लान ओवर वोटरिंग हो चुका है और उसकी वज़ा से देखे पत्ते जो है पीले पहुंचाते है तो देखे तो मेरे यहां अभी तक रोट का जो है वो इस्यू जादा रहा नहीं एक दो प्लांट ही रोट हुए है जो बड़े प्लांट है वो तो एक ही रोट हुआ है लेकिन कुछ सीडलिंग जो है वो रोट हो चुके है तो मेरा स्वेल मेडिया मेरे वेटर के हिसाब से पर्फेक रहा है इस बार देखते हैं आगे क्या होता है अभी तो एक ही महिना बारिश का हुआ है तो यह देखें जैसे ही बारिश रुके और आप गार्डन में घुमें तो आप एक बात का हमेशा ख्याल रखें कि इस तरह के पीले प पट्या पड़े रहेंगे तो जो है वो सोइल में एरियेशन कम हो जाएगी और जो मुइस्सर उटना का उटना ही रहेगा अगर पोट आपका खुला रहेगा फूष रहेगा नहीं तो देखें 2 घंट बारिश रुकेगी उसी में जो है आपका सोइल मेडिया अच्छी तरह अगर उपर से धका रहेगा तो उसको ड्राइ होने में काफी वक्त लगेगा तो आप हमेशा अपके इसाफ सफाई करते रहे और प्लान के उपर इस तर आके पत्य पड़े हो देखे इसको आप हमेशा हटाते रहे यही जो है वो टीप रोट का रिजन बनती है आगे जाके हमेशा जब आपको मुका मिले पंडिसाइब का सफरे करते रहे हैं रहे आज मुझे मुका मिला इस था either तो यह सारे प्राण्स बहुट्रा लानियो कैसमें कि इसमें जारे परे हुए हैं और व च्रहिकी किर्थ बारिफ में बारेका नहीं ये Якरह डूसरा जी लिए तो देखें अगर आप प्लांट जो है वो अलग अलग नहीं करोगे तो उसको अच्छा एरियेशन नहीं मिलेगा तो प्लांट जो है वो उसमें रोट और पत्टे ड्रोप होने का बहुत इस्यू हो जाता है तो देखें मैं आपको देखाता हूँ यहां सारे प्लांट जो पास-पास पर है देखें यह प्लांट आप देखें सारे इसके पत्टे जड़ चुके है और देखें यहां यह कैटर पिलर है तो ये बटरफ्राई का केटरपिलर है ये प्लांट के पत्ते सारे खा जाते हैं लेकिन उससे हमें कोई नुक्सान होता नहीं तो में जो है इस तरह के केटरपिलर हटाता नहीं ये कोई नुक्सान नहीं पहुचाते हैं भले रहे हमें वैसे भी पत्ते काई लोग प्रून करत तो यह उसका नेचरली काम कर देते हैं, देखे यह प्लांट आप देखे इसके सारे पट्ट जो जड़ गए वो देखे किस तरह का हो गया, तो अगर आपके यहां इस तरह का प्लांट हुआ तो समझे इसको अच्छी तरह से एरियेशन नहीं मिला, आप देखे इसके चारो औ प्लांट भी, तो यह सारे प्लांट में यही इस्यू है, देखे यह भी, तो इन सभी को मुझे हटाना है, मैं जो है और टेरेस पे अभी सारे प्लांट रख दूंगा, खुले-खुले, सभी प्लांट के भीश में कम से कम एक फिट का अंतर रहना चाहिए, जिससे इसके आर प्लांट के भीश में एरियेशन रखे, देखे यह सारे प्लांट भी मुझे अलग करने है, और यह देखे नेनो, तो यह यहां से रोट होना शुरू हो गया, तो इसका रिजन भी यही है, मुझे जो है, आज मोका मिला है, तो मैं सारे प्लांट खुले में रखने वाला हू और दोस्तों दूसरा देखे, यह कभी डिसिस कभी काभी हमारे प्लांट में चांस रहता है, जैसे ही बारे शुरू होगी, तो सबसे पहले देखे, सीडलिंग्स में जो भी आपके होंगे, उसमें इस तरह के स्पाइडर मैट्स लगी जाएंगे, तो मैंने आप लोगों को बटाए है कि इसके लिए आपको ओमाइट का स्प्रे करना है, और ओमाइट आपको कहां से खरीदनी है, अगर आपके लोकल एगरो में मिल जाए, वो सबसे बेस्ट रहे गी और जिनको लोकल ही नहीं मिलती उनके लिए, जो है वो मैंने एमेजोन के लिंक निच्छे डिस्क में दे दी है, तो आप हमें ये पर्चेस जरूर कर लीजे, क्योंकि बारिस के मोसम में जो है वो स्पाइडर मैच का अतेक रहता ही है, तो उसके लिए अगर आपके प्लान पे आज नहीं तो कल तो आएगा ही, ये डेफिनेटली आएगा इसलिए जो है वो मैट आप खरीद तो देख लिए दोस्तो ये जो मेरे सारे प्लांट पास पास में है, उसमें सभी में जो है वो टीप रोट का या पत्तेर जो उसके लीफ रोट का इस्यू है, अब में जो है आपको मेरे टेरस पे प्लांट है वो दिखाता हूँ, जो खुले में है अलग-अलग रखे हुए तो उस पे और इसमें कितना डिफ्रेंसे में चले आपको दिखाता हूं तो यह देखे दोस्तो जितने भी हमारे खुले में प्लांट है उसमें किसी भी प्लांट के आप पत्ते देखे किसी में भी जो है वो लीप रोट का या भी टीप रोट का कोई इस्यू नहीं है यह देखे हमारा बड़ा वाला प्लांट इसके पांस में नहीं जा सकता क्योंकि यहां पे चीडिया ने जो है घोसला बना के रखा है बुल-बुल ने और अंडे भी देए है और चीडिया भी अभी यहां पर है तो हम इसका दूर से ही वीडियो बना देते है पांस जाने से श 15 दिन पहले अपलोड गिया था उस पे आपने देखा होगा कि बारिस के बार जो है वो सारे प्लान के पत्ते जो है वो एकड़म हरे परे हो गए थे और अगर आज आप देखोगे तो देखे पत्ते थोड़े जो हूँ पिले पिले आपको ठोड़े लाइट नज़र तो दोस्तों ओवरोटरिंग का ये साइन है इसके तो हम कुछ कर नहीं सकते अगर आपके पांस जो है वो नेठा पोली हाउस है तो उस पर प्लांट रख दीजे वरना कोई इस्यू नहीं होगा देखे अब जैसे जैसे इसको पानी मिलता जाएगा प्लांट पीले पढ़ने शुरू हो जाएंगे तो यही इस्यू है इसका इसमें ज्यादा कुछ गभराने वाली बात नहीं है और एक हमारे मीत्र ने आज क्वेस्चन पूछा था देखे दोस्तों उनके प्लांट कुछ ज कोई माइक्रोनुटेंस की कमी या फिर ओवर्वोर्टरिंग का इस्यू होगा तो इसका जो हो मैं सोल्यूशन ढूंद के आपको जरूर बताऊंगा अगले वीडियो में अभी में कुछ ज्यादा कहीं नहीं सेकता हाँ यह मेरे पिछले साल में भी मैंने नोटेस किया था ल नजर नहीं आएगा उसके पिछे का रिजन यही है दोस्तों कि यह सारे प्लांट जो है वो खुले में है और इसके बीच में देखे एक फिट की जगा है है हाइट पे भी कापी है तो जो है अच्छा एरिएशन होता है इसलिए प्लांट हमेशा बारिज के बाद तुरण रखिये सबसे बहतर रहेगा तो बस डोस्तों आज के वीडियो में इतना ही मिलते है नेक्स वीडियो में अगर आपके कोई क्वेस्टेन हो जो मैंने अभी अंसर ना है ओ और धर बहुत को अखी और कोई और भी नया क्वेस्टेन हो मुझे क्में सेक्षेंट में पुछेगा मैं उसका अंसर जरूर डूंगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा मुझे काफी जो है वो प्रोट्सान मिलता है उस वज़ा से नए वीडियो बनाने का मुझे जो है वो मोटिवेशन मिलता है तुब आप जरूर कीजेगा और देखे अभी मुझे इसका मल्चिंग निकालना है आज मुझे मौका मिला है मल्च हटाने का इन लोगों का तो बस डोस्टों मिलते है नेक्स वुडियो में